सो हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सभी? आज हम लोग बात करने वाले हैं William Shakespeare के एक और वर्क की, जिसको हम पढ़ने वाले हैं the Taming of the Shrew ठीक है? सो इसको आज हम पढ़ेंगे। William Shakespeare का बहुत इंपॉर्टेंट कह सकते हैं आप एक कॉमेडी है, इसको आज हम देखेंगे। चलिए चलते हैं सबसे पहले हम टेक्स्ट पे, और मैं आपको बता दूँ कि अगर आप भी English PGT की तैयारी कर रहे हैं EMRS परीक्षा की, तो आपके लिए ये सेशन जो है इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है? या फिर आप UGC-NET की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये सेशन आपका इंपॉर्टेंट होगा, या फिर जहां जहां ये सिलेबस में है the Taming of Shrew वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं, जो ये the taming taming of the Shrew है, ये एक्चुअली एक कॉमेडी है जिसको उन्नीस सौ, पंद्रह सौ नब्बे से लेकर पंद्रह सौ, पंद्रह सौ बानवे के बीच में William Shakespeare ने लिखा था। मतलब अगर इसे कहें तो अर्ली नाइन्टीज में इसको क्या किया गया था, लिखा गया था और पब्लिश लेकिन किया गया था 1623 पे, मतलब 1623 पे इसको क्या किया था, पब्लिश कराया गया था, ठीक है, after death of William Shakespeare, ठीक है। अगर जेनर की बात करें तो जनरली ये इन्होंने ट्रेजेडी ही लिखी है, लेकिन ये जो है वो कॉमेडी, कॉमेडी है, ठीक है। तो कॉमेडी आप लोग को ध्यान रखना है, the Taming of the Shrew एक कॉमेडी है, ठीक है, जिसकी पूरी सेटिंग जो है वो इटली की रखी गई है, लेकिन इसे लिखा जो है इंग्लैंड में गया है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ये आपके बनेंगे, ठीक है। मैं बता दूं कि ये जो आपका प्ले है ये एक्चुअली फाइव एक्ट प्ले है, ठीक है। मतलब आपको ये ध्यान रखना है कि it is five act play, मतलब इसमें पांच एक्ट है, लेकिन इसमें एक और इम्पोर्टेंट बात है कि इसमें एक इंट्रोडक्शन भी दिया हुआ है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन में एक्चुअली होता क्या है मैं आपको बता दूं कि इस इंट्रोडक्शन में आपको एक नाम ध्यान रखना है, वो नाम है क्रिस्टोफर स्ली, स्लाई। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, तो क्रिस्टोफर, ठीक है, ये नाम आपको ध्यान रखना है। ये क्रिस्टोफर स्लाई नाम का एक भिखारी होता है। इंट्रोडक्शन पहले समझ लीजिए। क्रिस्टोफर स्लाई नाम का एक व्यक्ति होता है जो बहुत मतलब भिखारी होता है और बहुत ज्यादा क्या होता है, शराबी होता है, ठीक है। तो क्या होता है कि वो वहां पे शराब पी के एकदम लेटा हुआ था बेहोशी की हालत में, तो एक वहां से लॉर्ड निकलता है या उस जगह का मालिक निकलता है, ये कह सकते हैं एक राजा टाइप का आदमी निकलता है। तो वो जब निकलता है वहां से ना, तो इस क्रिस्टोफर स्लाई को देखता है कि वो पानी, वो शराब पी के क्या है, लेटा हुआ है बेहोशी की हालत में। तो उसको बेहोशी की हालत में उसके मजे लेने के लोग सोचते हैं, तो वो क्या करते हैं कि उसको बहुत सुंदर कपड़े, अच्छे कपड़े पहना देते हैं, मतलब एकदम राजा जैसे, एकदम लॉर्ड जैसे, ठीक है। और जब इसने कपड़े पहन लेते हैं, जब वो होश आता है उसको, क्रिस्टोफर स्लाई को, तो वो देखता है कि एकदम अच्छे कपड़े हैं और उस एक उसके पास एक लड़की भी ऐसी रहती है जो वाइफ टाइप, उसको वाइफ बना देते हैं, ठीक है। वो एक्चुअली जेंट्स ही रहता है, लेकिन उसको लड़की के रूप में पेश किया जाता है उसकी वाइफ के रूप में, क्रिस्टोफर स्लाई के, ठीक है। तो फिर वो एकदम उसको सब लोग बोलने लगते हैं, ओ my lord, oh my lord, वाह वाह वाह, इस तरह से मतलब उसकी प्रशंसा करने लगते हैं। तो वो भी अपने एकदम ऐसा सोचने लगता है जैसे मैं हाँ सही में मैं क्या हूँ, भिखारी नहीं हूँ, मैं सही सही में क्या हूँ, एक माय लॉर्ड हूँ, ठीक है। और उसकी वाइफ भी जो बनी है अभी लड़का ही एक लड़की बनी है जो मेकअप करके, तो वो भी आ, उसको माय लॉर्ड माय लॉर्ड करके बोल रही है, ठीक है। तो उसको भिखारी को एकदम ये लगने लगता है कि मैं ना एकदम सही में मैं माय लॉर्ड हो गया हूँ, ठीक है। और यहीं पे बस ये इंट्रोडक्शन इतना ही होता है। उसके बाद हम चलते हैं सीधे it is a five act play, मतलब ये पाँच एक्ट का प्ले है और हम इन प्ले को क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे देवी सज्जनों, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये जो कहानी है पेडुआ नाम की जगह की है, ठीक है। पेडुआ एक इटली में कोई जगह है जहां पे ये कहानी क्या की गई है, सेट की गई है, ठीक है। और हमारे कहानी का जो हीरो है वो है लुसेंटियो, लुसेंसियो, ठीक है। और जो हीरोइन है वो है बियांका, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा लुसेंटियो और बियांका जो है हमारे हीरो हीरोइन है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि होता क्या है एक्चुअली कहानी पे। तो कहानी पे ये होता है कि जो ये बाप्स्टा नाम का जो व्यक्ति है, ठीक है, इसकी दो कन्याएं हैं, ठीक है, दो लड़कियां हैं। एक लड़की है जो बड़ी है वो कैथरीन है, लेकिन ये अच्छी लड़की नहीं है, ये तो मुफट लड़की है, थोड़ा सा बिगड़ी टाइप की लड़की है, ठीक है। लेकिन इसकी जो छोटी बेटी है ये निहायती सुंदर और उतनी ही अच्छी, उतनी ही मतलब व्यवहार कुशल लड़की है, ठीक है। अब क्या होता है कि ये जो अ, कहीं से पता चलता है कि जो अ, मतलब कोई भी लड़का है ना वो बियांका से शादी करना चाहता है, कैथरीन से शादी करना नहीं चाहता। लेकिन होता क्या है कि यहाँ पे जो लुसेन लुसेंटियो है, इसको पता चलता है कि एक बियांका नाम की लड़की है जो पेडुआ में रहती है और बहुत ही सुंदर है। तो ये शादी करने के उद्देश्य से, बियांका के लिए साथ शादी करने के उद्देश्य से यहाँ आ जाता है पेडुआ में। और इसका एक नौकर होता है, वो बोल उसके सहयोग से ये लुसेंटियो पता लगाता है और ये एक अ, सुंदर व्यक्ति बन जाता है, मतलब अपना भेष बदल लेता है और सुंदर टाइप का एक टीचर टाइप का व्यक्ति बन जाता है, ठीक है। क्योंकि उसे बियांका को इम्प्रेस करना था उससे शादी करने के लिए, ठीक है। तो बियांका से शादी सो लुसेंटियो भी करना चाहता था, ठीक है, पेट्रोसियो भी करना चाहता था, होटेंसियो भी करना चाहता था। मैं आपको इनका परिचय करा देता हूँ। ये पेट्रोसियो है, ये कौन है? तो ये भी एक लड़का है जो शादी करना चाहता है, शादी के उद्देश्य ही यहाँ पे आया है। लेकिन ये ना, इसकी मैं कहानी बताता हूँ आपको कि कैसे स्टार्ट होती है। लेकिन इसके एक मित्र है जो होटेंसियो नाम का, उससे मिला देता हूँ। ये जो होटेंसियो है ना, ये पेट्रोसियो से बोलता है कि तुम यार शादी करने आए हो, लेकिन इस कैथरीन नाम की लड़की से बिल्कुल शादी मत करना, ये लड़की ना एकदम निहायती मुफट है और कुछ भी बोल सकती है, एकदम बिगड़ैल लड़की है। तो प्रोटेंसियो बोलता है कि यार, पेटेंसियो बोलता है कि यार तुम इस तरह बोल रहे हो तो मैं तो मेरा तो इंटरेस्ट इस कैथरीन पे ही आ रहा है, ठीक है। तो ये कैथरीन से शादी करना चाहता है प्रोटेंसियो। लुसेंटियो जो है वो बियांका से शादी करना चाहता है और जो होटेंसियो है ये भी बियांका से ही शादी करना चाहता है, ठीक है। तो अब होता क्या है कि जो शादी तो बियांका की सब लोग करना चाहते थे, कैथरीन की कोई नहीं करना चाहता था। तो बेपास्ता बोलता है कि अभी जब तक मैं बियांका से शादी नहीं कर लूँ, जब तक मैं कैथरीन की शादी नहीं कर लूंगा अपनी बड़ी बेटी का, तब तक मैं बियांका की शादी नहीं करूंगा। तो अब बियांका कैथरीन के लिए एक बढ़िया सुंदर वर मिल गया है जो इसका नाम क्या है, प्रोटेसियो।
वो तो उस, अपने उसके पिताजी से, कैथरीन के पिताजी से जाके बोलता है कि सर मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ, I am interested, ठीक है। तो ब-, बापसा भी बोलता है कि अरे बिल्कुल, अ, अगर वो शादी करना चाहता है उससे तो बिल्कुल मैं कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, इसकी अगर शादी हो जाएगी, अ, पैट्रिसियो की तो ले-, निश्चित तौर पे बियांका की भी शादी लुसेंटियो से हो जाएगी या फिर होर्टेंसियो से हो जाएगी या फिर एक और लड़का है उससे हो जाएगी, ठीक है। तीन में से किसी ना किसी एक से तो हो ही जाएगी शादी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि सबसे पहले अब क्या है, जब इसको पोटेंसियो को पता चलता है कैथरीन बिगड़ैल लड़की है तो इससे शादी करने की जिस, जिस दिन बात आई तो पोटेसियो जो है इससे शादी करने के लिए पहुंचा ही नहीं, ठीक है। जब पहुंचा नहीं, बहुत देर तक इंतजार करने के बाद बहुत लेट पोटेसियो वहां पे पहुंचता है कैथरीन के शादी में, अ, क-, शादी करने, और वो भी एकदम फटे हाल पहुंचता है, मतलब एकदम गंदे से कपड़े, एकदम बेकार से कपड़े, और आके बहुत उद्यम मचाता है कि ना मैं तो शादी इसी कपड़े में करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे कैथरीन जो बिगड़ैल लड़की है वो एकदम क्या है शॉक्ड हो जाती है कि यार ये कैसे बात कर रहा है। बहुत लोगों के समझाने के बाद, बहुत टाइम निकल जाने के बाद पेट्रूसियो ने फिर उसी कपड़े पे, गंदे कपड़े पे ही और फटे हाल कपड़े पे ही उसने क्या किया, कैथरीन से शादी की। और कैथरीन को शादी करके कहाँ ले गया, अपने घर ले गया। मतलब यहाँ पे होता है ना कि थोड़ी देर रुक लें, तो ये अब रुक ही नहीं रहा था, ये बोल रहा था चलो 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 कैथरीन, चलो कैथरीन, और कैथरीन को घसीटते हुए, मतलब यहाँ तक खाना खाने तक कैथरीन को नहीं दिया, और घसीटते हुए कैथरीन को कहाँ ले गया, जाके ये ले गया अपने घर, ठीक है। अब वहां पे जब ले गया कैथरीन को तो अब ये खाना ही ना दे इसको, मतलब ये अब इसको भूख लगी हुई थी तो इसको खाना ही नहीं दे रहा था कैथरीन को। कौन? पेट्रिसियो। बोल रहा था तुम्हें खाना नहीं दूंगा, खाना नहीं दूंगा। अच्छा ठीक है, खाना नहीं दे रहे हो तो कोई बात नहीं, चलो सो जाते हैं। तो ये अब उसको सोने भी नहीं दे रहा था, मतलब उसका एकदम इतना हाल खराब कर दिया था इसने, क्योंकि वो जानता था ये लड़की बहुत खतरनाक है। एक्चुअली जो पेट्रोसियो था ना, उसका ये प्लानिंग थी एक तरह की, ठीक है। अब जब ये सोने भी नहीं दे रहा, खाने भी नहीं दे रहा, तो ये पेट्रोसियो का एक नौकर था जिसका नाम था ग्रूमियो। तो ग्रूमियो को कैथरीन बोलती है कि तुम मेरे लिए कुछ खाने को लेके आओगे ग्रूमियो। तो ये ग्रूमियो जी है ना, ये अच्छे अच्छे व्यंजन लेके आता है लेकिन खाने को नहीं देता, दूर से ललचा रहा होता है, ठीक है। मतलब ग्रूमियो को भी पेट्रोसियो ने अपने प्लान में शामिल कर लिया था। बहुत मिन्नतें, बहुत जिद करने के बाद, कैथरीन के बहुत प्रयास करने के बाद पेट्रोसियो मीट लेके आता है, मांस लेके आता है कैथरीन को खिलाने के लिए, और कैथरीन को बोलता है कि तुम पहले मुझे बोलो thank you, thank you बोलो तभी मैं दूंगी, नहीं तो मैं नहीं दूंगा, ठीक है। ऐसा पेट्रोसियो बोलता है, और कैथरीन बोल नहीं रहती तो वो दे भी नहीं रहा था। फिर बहुत मुश्किल से कैथरीन ने जब thank you बोला तब पेट्रोसियो ने उसको खाने के लिए वो दिया, ठीक है। अब किसी तरह से इनका जो जीवन यापन है वो चल रहा था, लेकिन पेट्रिसियो ने इस कैथरीन के नाक में दम करके रखा था। ये कैथरीन जितनी ही खतरनाक थी, उससे खतरनाक इसका जो हस्बैंड है वो बन के रखा था, ठीक है। अब होता क्या है कि इनकी शादी हो गई, अब मतलब इसके जो छोटी वाली बहन है बियांका, उसकी भी शादी होगी, तो उसकी शादी लुसेंटियो से करने की सोचते हैं इसके पिताजी। तो इसकी शादी अब होने वाली है। अब उस दिन जब शादी होगी तो कैथरीन को, पेट्रिसियो को भी उसकी शादी में जाना था। तो पेट्रिसियो पहले क्या करता है, कैथरीन को बोलता है तुम जाओ कपड़े सिला लो, ठीक है, और अच्छे कपड़े पहन के चलेंगे, ठीक है।
लेकिन फिर ये क्या इसका मन बदल जाता है, ये बोलता है नहीं नहीं कैथरीन तुमको ना यही गंदे कपड़े पहन के चलना है मेरे साथ, अगर तुम्हें चलना है तो बताओ, नहीं तो फिर रहने दो, जाना नहीं है। तो पेट्रिसियो की बात कैथरीन मान लेती है, बोलती है चलो जैसे भी ले चलो, चलो मैं क्या करूं अब, ठीक है। तो कैथरीन को वो ऐसे ही आ, मतलब पुराने कपड़ों पे ही लेके जाता है। और जब वो जा रहा होता है ना तो वहां पे क्या होता है, दो घटनाएं होती हैं। एक घटना ये होती है कि जो लुसेंटियो के फादर हैं वो दिखते हैं, तो ठीक है, तो लुसेंटियो तो पेट्रिसियो बोलता है कैथरीन से, देखो कितनी सुंदर लड़की जा रही है, मतलब इसके पापा को बोलता है कितनी सुंदर लड़की जा रही है, ठीक है। तो कैथरीन बोलती है हाँ यार कितनी सुंदर है, कितनी सुंदर, मतलब इसकी बात को अपोज नहीं कर रही थी, मतलब अगर ये बोल देता ये आम नहीं इमली है तो वो आम को इमली ही बोल रही है, ठीक है। इस तरह से इसकी इसकी हालत जो है हो चुकी है और उतना ही ये जो है ना नखरे दिखा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे होता क्या है, लुसेंटो पापा को इस तरह से जब बोल देता है तो मतलब ये भी उसकी बात को मानने लगती है। और कपड़े वाली बात मैंने आपको बताई थी कि कपड़े जो है बेकारी कपड़े पहन के जा रहे हैं। अब ये लोग वहां पहुंचते हैं, गंदे कपड़े में ही पहुंचते हैं, अब शादी अटेंड करने पहुंचे हैं, ठीक है। तो पेट्रिसियो का अजीब हाल देख करके कैथरीन भी एकदम शॉक्ड थी और जो बाकी के लोग थे वो भी शॉक्ड थे एकदम से, ठीक है। अब होता क्या है कि वहां पे ये तीनों, वहां पे जो लुसेंटियो के फादर है ना, वो पेट्रिसियो और होटेंसियो और ग्रोमियो ये सब मिल जाते हैं इनके साथ में ही, और कैथरीन के साथ में ही वहां पहुंचते हैं। जब शादी पार्टी में वहां पहुंचते हैं तो वहां पे देखते हैं कि लुसेंटियो के फादर का एक और रोल वहां पे है, मतलब जो लुसेंटियो है वो अपने पापा का एक और मतलब पापा जैसा ही एक व्यक्ति बना के वहां पे आ, रखा हुआ है, मतलब वहां पे इसके टू कॉपी फादर, मतलब फादर का कैसे डुप्लीकेट रोल कह सकते हैं आप, वो है जो लुसेंटियो के प्लान का हिस्सा था। तो जब ऐसे उसके फादर पहुंचते हैं तो इसके फादर को ना वहाँ की जो पुलिसकर्मी है या और भी लोग हैं उसको ले जा रहे थे कि इसको बंद कर देंगे जेल में, ये झूठा आदमी है, मतलब सही व्यक्ति को झूठा बना रहे थे, झूठे वाले को सही बता रहे थे। उसी समय लुसेंटियो आता है, वो बताता है कि नहीं नहीं वो मेरे पापा ही हैं, वो जो है वो दूसरा व्यक्ति है, या ऐसा वैसा करके मैटर को सलटाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि उसके बाद यहाँ पे जो लुसेंटियो है, जो पेट्रियो है, जो होटेंसियो है, इनकी बातें हो ही रही थी कि यार तुमने कैथरीन को, कैथरीन जो है तुम्हारी कितनी बेकार लड़की है, कितनी उदंड लड़की थी, कितना किसी का मज, कितनी मुफट लड़की थी। तो लुसेंटियो जो होता है, वो जो पेट्रिसियो होता है ना, वो शर्त लगाता है यार तुम लोग उसको जैसा सोच रहे हो वो वैसी बिल्कुल नहीं है, बल्कि तुम्हारे वाइफों से भी अच्छी है। मतलब जो तुम बियांका को सोच रहे हो ना, होटेंसियो जो अपनी एक इसने भी विडो लड़की से शादी कर ली थी, तो वो भी आई हुई थी यहाँ पे, ठीक है। तो वो भी, तो ये जब सब मिले तो इसने शर्त लगा दिया पेट्रिसियो ने कि मेरी कैथरीन ही ज्यादा बात मानती है, तुम लोग की वाइफ से ज्यादा मेरी जो है बात मानती है मेरी वाइफ, ठीक है। तो उसने कहा ठीक है चलो आज ट्राई कर लेते हैं। इसने शर्त लगाई पेट्रिसियो ने, अपनी एक शर्त लगाई और उस शर्त के अनुसार कुछ रकम जो है पेट्रिसियो को देनी पड़ेगी या जो भी जीतेगा उसको देनी पड़ेगी, जिसकी वाइफ सबसे पहले बात मानेगी, ठीक है। तो तीनों ने अपनी वाइफ को बुलावा भेजा कि तुमको ना तुम्हारे पति बुला रहे हैं, ठीक है। अब जैसे ही ऐसा कहा गया तो सबसे पहले जो है यहाँ पे पेट्रेसियो की जो वाइफ है कैथरीन, वो पहुँची और बाकी की जो बियांका है और जो हॉर्टेंसियो की जो वाइफ है वो दोनों नहीं पहुँची। तो यहाँ पे जो शर्त है वो लुसेंटियो जीत गया, ठीक है, सॉरी लुटेंस यानी पेट्रेसियो जीत गया, ठीक है। पेट्रेसियो जब ये शर्त जीत गया तो इन सभी ने पूछा कि ऐसा आ, क्या तुमने जादू कर दिया कैथरीन पे? तो इसने अपनी जादू को नहीं बताया, लेकिन इसको बोला कैथरीन को कि तुम कैथरीन बहुत अच्छा तुमने अच्छा आ गई, तुम जाओ इनकी दोनों की पत्नियों को भी बुला लाओ, ठीक है। तो कैथरीन जाती है और जो लुसेंटियो है, मतलब उसकी पत्नी जो बियांका है, जो हॉर्टेंसियो की पत्नी जो विडो है, उनको सबको बुला के लाती है और उनको बहुत सुनाती है कि तुम लोग को अपने पति की बात माननी चाहिए, जैसे मैंने माना वैसे ये, मतलब खूब लेक्चर देती है। और जब ये लेक्चर खत्म हो जाता है तो यहाँ पे क्या होता है कि पूरी जो प्रोटेंसियो प्रोटेसियो है, पेटेसियो है, इससे ये लुसेंटियो और हॉर्टेंसियो पूछते हैं कि यार तुमने कैसे इसको क्या काबू में कर लिया है, ये तो बहुत खतरनाक लड़की थी, इसको तुमने कैसे काबू कर लिया? तो ये बताता नहीं है, लेकिन इसका जो अजीब व्यवहार था ना, वही कैथरीन के स्वभाव को, तो कैथरीन को क्या करके कंट्रोल करके रखा हुआ था। और इस तरह से ये जो कहानी है वो समाप्त होती है। जो लिखा है ना the taming of the shrew, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि टेमिंग ऑफ the श्रू मतलब बिगड़ैल पत्नी को कंट्रोल करना। कैसे करना है कंट्रोल, इसके बारे में ये पूरी कहानी थी, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको समझ में आई होगी कहानी। मैंने उम्मीद, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को मैंने पूरा तरीके से समझाया है और आप लोग को समझ में भी ये कहानी निश्चित तौर पे आई होगी, ठीक है। तो आज के सेशन पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पे। Thank you for watching dear students.